इस एपिसरड के शुरुआत में सोल टिंग नमबर वन पोजिशन में आ चुका होता है यहाँ पर ओ लोग उनके परफार्मेंस दे रहे होते हैं यही पर युनसां कहती है जब मैं सोल का फ्यूचर देखी थी तब मैंने सोल की सौंग को टॉप में आते हुए देखी थी उनके सौंग फेमस होने का रीजन एक चार साल की लड़की है जब उसकी मां लाइब न्यूस में थी तब ओ लड़की वहाँ चिकन पीस लेकर आई थी ए वीडियो वाइरल हुआ था इसके वज़स से सोल टीम को भी पहली सक्सेस मिली है क्यूकि सोल टीम चिकन का एड़टाइस्मेंट भी किये थे तो लोग उन लोगों का एड को देखने लगे जहाँ पर उनके सौंग भी प्ले हो रहा था आवरो कहती है सोल टीम का सक्सेस का सेकेंड रेजन है टाय और यून बिन का डूयट सौंग है और हीना की सौंग जिसे यूनसुन ने लिखाता आउर तो और यून हो और चुंगा की मूवी का सौंग इन सब के वज़स से सोल का सौंग पॉपिलर हो चुका है औरो कहती है अब उन लोगों का एनिमेशन भी छीना में बन चुका है एस सब में मैं फ्यूचर में देखी थी इसके त्री विक्स बाद हुआ फिर जब सोल टीम का परफार्मेंस कतम होता है तब एंकर सब गेस्ट को स्टेश पर बुलाती है तब सब आइडल स्टेश पर आते हैं तब ये एंकर आश का म्यूजिक स्टार्ट विनर को अनौन्स करने लगती है फिर सीन चेंज होता है और हम आफिस का सीन को देखते हैं जहाँ पर मिश्टर कीम और सबी स्टाफ सोल टेम का सकसस का रेजन के बारे में बात कर रहे होते हैं अवरो लोग यून सांग कहा है कहा कर पूछते हैं तब हम यून सांग को देखते हैं जो पार्क के साथ आफिस में होती है जो वहा आई रिप के प्राब्लम के बारे में पूछने के लिए आई थी तब इप पार्क यूनसांग से पूछता है तुम भी मेरे जैसे फ्यूचर को देख सकती हो क्या यूनसांग कहती है हाँ ए पवर मुझे मेरी ग्रैंडमा से मिली है मेरी ग्रैंडमा को इस पवर को यूज करने के वज़े से उसे वो पवर कर्स बन चुका है अवरो पूछती है आपने कहा था कि अगर हम फ्यूचर को देखेंगे तो हम कुछ वैलेबल चीजों को को सकते हैं इसका मतलब ए पवर सब के लिए एक जैसे काम नहीं करता है बलके अलग-अलग एफेक्ट देता है पार कहता है हाँ जैसे कि कोई अपना मनी, फैमिली, फेम को भी को सकते हैं तब यह उन्सांग कहती है क्या इसके वज़े से मैं मेरी मेमरी को को सकती हूँ तब यह पार कहता है ए अभी तक मुझे भी पता नहीं है लेकिन अगर हम पवर्स को नेचर के किलाफ यूज करेंगे ओ सकता है तब यह उन्सांग पूशती है फ्यूचर को ना देखने के लिए कोई रास्ता नहीं है क्या तब यह पार कहता है क्या तुम्हें तुम्हारी पवर्स पसंद नहीं है यूज सांग कहती है नहीं क्योंकि जब मैं फ्यूचर को चेंज नहीं कर सकती हूँ तो मुझे बैड फील होता है तबी पार्क कहता है अगर तुमारे प्रेजंट दे बैड फिल हो रही होगी तो तुमारे nightmare भी वही बैड ड्रिम बन जाएगा तबी युन सांग पुश्ती है अगर मैं प्रेजंट में एपी हो तो क्या हो जाएगा पार्क कहता है तुमारे ड्रीम्स भी आच्छी होंगी तभी युनसांग पूछती है अगर मुझे गुड ड्रीम्स आ जाएगी क्या फ्यूचर भी चेंज हो जाएगा तभी पार्क बताता है हाँ तो तुम प्रेजन्ट को केसे कुछ रखना है इसके बारे में सोचो तभी युनसांग और सवाल पूछने वाली होती है लेकिन पार्क का टाइम कतम होता है और हो कहता है अब हम बहुत बात कर चुके हैं तो तुमें और बात करनी है तो तुम मेरा मंतली मेंबर्शिप ले लो कहकर उसे पोश्टर को दिखाता है फ्यूचर को देखर तुमारी प्रेजेंट को कम टाइम दे रही हो ये सब को याद करकर युनसांग परिशान हो जाती है फिर हम डाइरेक्टर कांग और युनसांग को देखते हैं तब ही डिरेक्टर कांग कहते हैं कोई बात नहीं अब हम इसे कैसे सौल कर सकते हैं इसके वारे में सूचेंगे और वो यूनसांग से पूछते हैं क्या तुम YSNS को चेक किये हो यूनसांग कहती है हाँ लेकिन वहाँ ए वीडियो नहीं है ए वीडियो बस कुछ क्लास के को देखते हैं जहाँ पर हम डिरेक्टर कांग को आई रिप का क्लास में देखते हैं उन्हें वहाँ देखकर कुछ स्टूडेंट्स डर जाते हैं अवरो लोग मेसेश करकर आपस में पूछने लगते हैं कि क्या यह यहाँ आई रिप का वीडियो के वज़े से आई है जिसम का आने के बाद डिरेक्टर कांग स्टूडेंट्स से अच्चे से बाते करने लगते हैं अवरो उन लोगों से पूछते हैं फ्यूचर में किसको आईडल बनना है तभी कुछ स्टूडेंट्स हाथ को उपर करते हैं तभी डिरेक्टर कांग कहती है तुम लोगों को पता होन चाहिए कि डेब्यू करना आइडियल का आकरी गोल नहीं है इसके बाद तुम लोग अच्छा सौंग करेंगे तो इसका मतलब तुमारे डिफिकल्ट भी बढ़ जाएगा एक मिस्टेक और एक मिसंडरस्टैंडिंग का वज़ा से लोग तुमें हेट करेंगे और बाकी ग्रू को चूज करेंगे पुरों स्टूडन से पूछती है तो ऐसा क्यों होता है तभी एक स्टूडन कहता है क्योंकि ओ लोग पॉपिलर है इसलिए डिरेक्टर कांग तुमारे बात सही है जब पॉपिलारिटी बढ़ जाएगा तो जलेस भी बढ़ जाएगा ना यही पर जिन ए कर जलेस फिल करते हैं तो पड़े होने के बाद भी एक कंटिन्यू होता है इसके बाद डिरेक्टर कांग स्टूडन्स को और बाते बताने लगती है एस सब बात को सुनकर जिन सैड होता है इसके बाद डिरेक्टर कांग और आयरिप वहाँ से जाने लगते हैं तभी उनके आस सौल जी आती है, औरो डेरेक्टर कांग से मुझे आपसे कुछ पूछना है कहती है, डेरेक्टर कांग हां कहती है, सौल जी पूछती है, आप फोटो अप्लोड किये हुए बोईस को क्या करने वाले हैं, क्या आप प्रिंसिपल को इन्फॉर्म करने वाले हैं, डेरेक्टर कांग कहती है इसे मैं नहीं बल्कि तुम लोग ही डिशाइड करना क्योंकि तुम और आईरिप उस पिच्चर में थे तभी सियाल जी कहती है वैसे ओ लोग कल रात मुझसे माफी मांगे थे और ओ लोग फोटो भी डिलीट कर चुके हैं वैसे ओ लोग मुझे ए भी प्रामिस किये थे कि आज से ऐसा गलती नहीं हो जाएगा तो मैं उनके बारे में कुछ नहीं बताऊंगी तभी डिरेक्टर कांग सियाल जी से पूछने लगती है अगर ओ लोग चेंज नहीं हुए तो क्या करोगी कल ऐसे ही किसी और को करेंगे तभी सियाल जी कहती है ऐसा कुछ नहीं हो जाएगा क्योंकि आप आज उन्हें इंडिरेक्टली वर्निंग दिये हैं इसके बाद डिरेक्टर कांग सियाल जी से तुमारे नाम क्या है कहकर पूछते हैं सियाल जी उसका नाम को बताकर आप मेरी नाम को याद रखिए क्योंकि मुझे भी स्टार लाइट में आना है तभी डिरेक्टर कांग पूछती है क्या तुम भी आइडल बनना चाती हो सियाल जी कहती है नहीं मुझे स्टार लाइट का मैनेजर बनना है इसे सुनकर आइडल शौक होता है तभी डिरेक्टर कांग मुस्कुराते हुए सियाल जी से पूछते है तुम मैनेजर बनना क्यों चाती हो तभी सियाल जी कहती है क्योंकि आइडल ने कहा है कि उसका मैनेजर ग्रेट है तबी डिरेक्टर कांग आयरिप से बताती है, तुम सब लोग युनसांग के बारे में बात करते हो, लेकिन यहां तुम्हें मदद करने के लिए मैं आई हूँ, तबी आयरिप बताता है, ऐसा कुछ नहीं है, आप भी अच्चे हो, तबी डिरेक्टर कांग मुस्कुराने लग सियाल जी डिरेक्टर कांग को तैंक्यू कहती है, इसके बाद हम युनसांग को देखते हैं, जो डिरेक्टर कांग को कॉल करकर तैंक्यू कहती है, इसके बाद ओ अपने आप से कहने लगती है, मैंने तुम पार को गलत समझ रही थी, लेकिन उसका बात सच हो रही है, तबी ओ आ चुका है, तो मैं आपको forward कर चुका हूँ, तभी युन सांग उसे देखने के लिए बेटती है, तभी सबी स्टाफ युन सांग promotion deserve करती है कहकर, युन सांग का नाम को जोर से चिलाने लगते हैं, इसके बाद युन सांग, युन सु का interview का वीडियो को देख रही होती है, जहाँ पर युन सु कहता है, मैं Mongolian जाने से पहले एक old lady को meet किया था, औरो कही थी कि मैं एस सब कर सकता हूँ, और उसकी prediction सच हुआ है, तभी anchor पूशता है, क्या आपको कोई wish है, युन सु कहता है, हाँ, मुझे दो wishes है, पहला wish, मैं दिन में दो अवर्स से ज्यादा सोना च आता हूँ, तभी anchor आप दिन में कितने अवर्स केले सोते हो कहकर पूशता है, युन सु कहता है, मैं 56 मिनिट्स केले सोता हूँ, इसे सुनकर युन संग सैड हो जाती है, तभी युन सु उसका second wish के बारे में कहता है, औरो बताता है, मैं चाहता हूँ, July 21 जल्दी आ सके, इस इसके बाद anchor पूशता है, क्या आप किसी को प्यार कर रहे हो, युन सु हाँ कहता है, इसे सुनकर युन संग डर जाती है, तभी युन सु कहता है, मैं मेरी फैन्स को प्यार करता हूँ, इसे सुनकर युन संग, relax फिल करती है, तभी वहाँ युन बिन, युन संग का ड्रेस अगर तुम्हें यहां बोर फील हो रही है, तो तुम तुमारे फ्रेंड्स के साथ गुमो, यूनबिन कहती है, कौन सा फ्रेंड, मैं मेरी ट्रैनिंग को, जब मैं 14 येर्स कीती, तब से स्टार्ट कीती, मैं स्कूल भी, उतना जाती नहीं थी, कुछ लोग फ्रेंड्स भी है, लेकिन वो लोग यही पर नहीं है और कुछ लोग डेटिंग कर रहे हैं तब ही यून सांग यून बिन से पूछती है क्या तुम सैड फिल कर रही हो तब ही वहाँ एक स्टाफ आकर सोल का कास्टिंग के बारे में बात करने के लिए के बीएस का मिस्टर चियू आ चुके हैं उ क्योंकि वह मुझे कॉल किये थे तब यून सांग शेडियूल को देखने लगती है तब ही यून बिन कहती है तुम इतनी यंगेश में तुम शेडियूल को इतनी जल्दी कैसे बूल सकती हो तुम्हें क्या हुआ है इसके बाद यून सांग मिस्टर कीम के पास जा कर मैं पहेकर सोल टीम का शेडियूल कैलेंडर को चेक करने लगती है। औरो कहती है सोल को एक वीक में 20 to 36 शेडियूल है। तभी इसे देखकर मिस्टर कीम कहते हैं हाँ इसके वज़े से तुम तक चुके हो तो मैं यह चाता हूँ कि एक न्यू टीम लीडर आए तो तुमारी काम भी कम हो जाएगा। तभी इसे शेडियूल का वज़े से मैंनेजर को इतना परिशन होगा तो सोल टीम का हालत क्या होगा। यूनसु का विशे की ओ दिन में 2 आवर्स के लिए सो सके और यून हो अब मूवी कर रहा है। उसका क्या हाल होगा और 4 मिम्बर्स भी बहुत हाड़ वर्क करते हैं। उनका क्या हाल है कहेकर पूछने लगती है तभी वहाद डैरेक्टर कांग आती है। उससे आते होए देकर यूनसंग चुप ओ जाती है। तब ही डिरेक्टर कांग यून सांग के पास आकर बेट जाती है। आउरो बताती है, मुझे भी तुमारी बात को सुनना है। आउरो सोल टीम का कैलेंडर को ले लेती है। इसके बाद डिरेक्टर कांग सोल का शेडियूल को चेंज करकर दिन में सिक्स आवर्स तक रेष्ट देने का डिसिशन ले लेते हैं। इसे सुनकर यून सांग और मिश्टर कीम कुश हो जाते हैं। फिर हम आईरिब और सियॉल जी को देखते हैं। जहाँ पर आईरिब सियॉल जी को उसका रेकॉर्डिंग स्टुडियो में लेकर आता है। सियॉल जी को देखकर एक स्टाफ पूशते हैं। क्या ये तुमारी गर्ल्फरिंड है। आईरिब कुश नहीं कहता है। इसके बाद उस स्टाफ को हूर का कॉल आता है। और ओ आईरिब कहा है कहे कर पूशता है। तब ही ओ स्टाफ आईरिब स्टुडियो में मेरे साथ है कहता है। इसे सुनकर हूर आईरिब से कॉल में बात करकर जल्दी आने के लिए कहता है। आई रिप मैं दस मिनिट में आता हूं कहता है। इसके बाद ओ श्टाफ स्यॉल जी और आई रिप को वहाँ अकेले छोड़ कर बहड़ जाता है। इसके बाद आई रिप स्यॉल जी को उसका सौंग को सुनाने लगता है। यही पर दोनों अच्चे से टाइम स्पेंड करते हैं। फिर हम स्टाफ को स्टार लइड का टेंथ आनिवर्सरी को प्रिपैर करते हुए देखते हैं। जहाँ पर यून सांग भी काम कर रही होती है। इसके बाद यून सांग चैर को बहर रखने के लिए जाती है। जिसमें मिश्टर कीम का मोबाइल होता है। तभी मिश्टर कीम को मेसेज आता है। इसे देखकर यून सांग मिश्टर कीम का मोबाइल को उटा कर मेसेश को पढ़ने लगती है। जो मेसेज यून सुका होता है। जहाँ पर वो मिश्टर कीम को मुझे यहां रहेने में मुश्किल हो रहा है, तो आप मुझे मॉंगोलियन जाने के लिए फ्लाइट बुक करिये कहता है, इसे देखकर यून संग शौक हो जाती है, तभी वहाँ यून सू आता है, यून सू को देखकर यून संग उसके साथ ब यून सू कहता है, मैं मॉंगोलियन जाने के लिए कुछ अरेंजमेंट नहीं किया हूँ, यून सां कहती है, तुम ए सब अरेंज मुझे छोड़ कर कर रहे हो, यून सू कहता है, तुम अब बिजी हो, तो मैंने तुमें नहीं बताया था, यून सां कहती है, तो तुम ए सब बात को मुझे बताना जरूरे नहीं समझते हो क्या यूंसू कहता है क्योंकि मैं नहीं सोचाता कि ये इतनी बड़ी मैटर है तभी यूंसू कहती है कि ग्रूप को चोड़ कर जाना तुम्हें बड़ी बात नहीं है क्या इसे तुम मुझे कहे रहे थे तुम मुझे लाइक करत अब क्या हुआ तभी यूंसू कहता है मुझे तुमारी बात समझ में नहीं आ रहा है तभी यूंसू और भी डांटने लगती है तभी यूंसू उसे वहाँ से एक रूम में बात करने के लिए ले जाती है तभी यूंसू कहती है अगर तुम मोंगोलियन जाने वाले हो तो तुम क्या कह रहे हो? यून्सू कहता है उन्हें मिश्टर कीम को मेसेज किया था कि It's hard to settle in. एमिस शाइन का न्यू शो का टाइटल है. आवरो कहता है इस शो में बहर का आइडल्स उनका कंट्री में जाने वाले हैं. आवरो वहाँ चे दिन के लिए रहेंगे. वैसे क्या तुम सश में सोश रही थी कि मैं यहां से जाने वाला हूँ? इसके वज़े से तुम टेंशन मेते न? आवरो यून्सांग को सवाल के उपर सवाल पूछने लगता है. इसके बाद वो यून्सांग का मजा कुडाने लगत है. तभी वहाँ टायू और यून्बिन भी आते हैं. लोगों को आते हुए देखकर यून्सांग यून्सु को उसके साथ खीश कर ले जाती है. और वो दोनों एक जगा में चुप जाते हैं. यही पर यून्बिन टायू से कहती है हम दोनों भी अब बिजी है. तो हमें बीश में मिलना बहुत मुश्किल है. और तो और कुछ फैंस भी हमारे बारे में नोटिस करेंगे. यह सब को सुनकर टायू सैड हो जाता है. तभी यून्बिन कहती है जब हम टीवी शो में मिलेंगे तब तुम वियर्ड एक्ट मत करो. जेस्ट हेलो कहो. टायू यून्बि कहती है. इसके बाद तुम फिर से एपल मिंट का मेंबर को डेट मत करो. जैसे तुम तोड़ी टायम के लिए यही पर ही रहो. अब मैं जाती हूँ. अगर हम दोनों साथ में जाएंगे तो लोगों को पता चलेगा. कहे कर वहाँ से जाने लगती है. यह सब को यून सांग औ और यून सु चुपकर सुन लेते हैं. यही पर टायू यून बिन का जाने के बाद रोने लगता है. और ओ भी वहाँ से चला जाता है. टायू के जाने के बाद यून सु और यून सांग बहार आते हैं. तब यून सांग यून सु से पूछती है उन दोनों के बीश में क्या चल रहा है युनसु कहता है क्या तुम्हें पता नहीं है क्या वैसे क्या तुम उन दोनों के बारे में मिश्टर कीम से बताने वाली हो युनसु कहती है मैं उन्हें ब्रेक अप करते हुए देखी थी तो मैं क्यों बताऊंगी अवरो युनसु से पूछती है हम दोनों त्री क्या करेंगे क्यूंकि त्री येर्स के बाद नो डेटिंग का कॉंट्रेक्ट भी कतम होता है एक कहेकर यूण सांक मैं अब बहर जाती हूँ तो तुम 200 तक काउंट करो कहेकर वहां से जाने लगती है यूण सांक के बाद को सुनकर यूण सु कुष हो जाता है फिर हम स्टार का एनिवर्सरी का सीन को देखते हैं, जहाँ पर डिरेक्टर कांग स्पीच दे रहे होते हैं, यही पर सब आइडल्स भी होते हैं, यही पर टायू यून सांग से कहता है, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है, यून हो आशक का दिन एबजेंट है, यून सांग कहती है, क्योंकि उ वो भी यहाँ आना चाता था, लेकिन वो नहीं आ पाया है, इसके वज़े से वो सैड फिल कर रहा है, तभी हूर कहता है, आईरिब भी यहाँ नहीं है, आज यहाँ आफ सोल है, कहेकर उन लोगों का मजाक उड़ाने लगता है, तभी यून सो हूर से पोशता है, वैसे आई कहता है, मुझे लगता है, आईरिब को डेटिंग से कैरफुल रहना चाहिए, एक कहेकर वो यून बिन के और देखने लगता है, इसके बाद डिरेक्टर कांग की स्पीच कतम होता है, और वो सब से ग्रूप फोटो लेने के लिए बुलाती है, जब वो लोग फोटो के लेडी होते हैं, तब ही वहाँ मिस्टर बाई काते हैं, और डिरेक्टर कांग के पास आकर आप आपके काम को एंड तक अच्छे किये हैं, कहेकर डिरेक्टर कांग को कंग्राजुलेशन कहता है, मिस्टर बाई का बाद को सुनकर सब लोगों को अजीब लगता है, तब ही ड अईू क्या यहाँ Iडन के अमरा रखा है कहेकर पूछने लगता है? तबि मिश्टर बाइक डैरेक्टर कांक को ग्रूप फोटो में जॉइन करने के लिए कहता है फोटो लेते वक्त यून संग अपने अपसे पूछने लगती है यहाँ क्या हो रहा है? क्या डिरेक्टर कांग स्टार लाइट को चोडने वाली है तब है मिस्टर गुहान ड्रिंक्स का बॉटल को कोलने लगता है इसके वज़े से सब लोग शौक हो जाते हैं यून सांग सडनली फ्यूचर देखने लगती है जहाँ पर वो कॉल में बाते करते हुए जा रही होती है तब है उसके पास स्यौल जे आती है और वो यून सांग को लीडर कहे कर बुलाती है और वो यून सांग को सोल का आर्टिकल को दिखा रही होती है जहाँ पर आर्टिकल ग्रूप का अनेक्सपेक्टेड ब्रेकप के बारे में लिका हुआ होता है इसे देकर यून सांग परेशान होती है तबी हम प्रेजेंट का सिन को देखते हैं जहाँ पर यून सांग फ्यूचर को देखकर शौक हो जाती है तभी यून सांग को पार्क का बात याद आ जाती है, जहाँ पर वो कह रहा होता है कि तुम प्रेजन्ट को एपी करने के बारे में सोशो, तुमारी प्रेजन्ट हैपी हो जाएगा, तो तुम फ्यूचर को भी चेंज कर सकती हो, इसके बाद डेरेक्टर कांग सब को गुडब इसके बाद डेरेक्टर कांग मान जाती है, और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं, यून सांग को जाते हुए देखकर यून सु भी उसका पीछे जाने लगता है, और वो उसके हाथ को पकड़ता है, तभी यून सांग कहती है, मैं तुम से अब कुछ नहीं कह सकती तबी यून्सु पुष्टा है क्या तुम आज से हमारा मैनेजर नहीं हो? यून्संग नहीं कहती है। इसे सुनकर यून्सु सैड हो जाता है। इसके बाद डेरेक्टर कांग यून्सु को एक जगह लेकर जाती है। जिससे डेरेक्टर कांग उनके new studio बनाना चाती है। इसे देखकर यून संग शौक हो जाती है तभी डाइरेक्टर कांग यून संग से कहती है मेरे पास एक आइडिया है और मैं आइडल का वर्किंग टाइम को 9 to 5 करने वाली हूँ तभी यून संग पूछती है 9 to 5 टाइम काफी हो जाएगा क्या तभी डाइरेक्टर कांग कहती है ये मेरी ड्रीम है तो तुम बड़ी ड्रीम्स को क्यों नहीं सोचती हो तभी यून संग फ्यूचर को देखने लगती है जहाँ पर मिश्टर कीम यून संग को डाइरेक्टर कहकर उसके पास आता है जहाँ पर सोल जी भी प्ले करते हुए एक आदमी के पास आती है जिसका नाम डॉंग यू अवरो डॉंग यू को अवार्ड मिलने के लिए कंग्राजुलेशन कहती है तबी सोल का फैंस को चिलाते हुए देकर डॉंग यूंसांग से पुछता है यूंसांग में नहीं जानता हुए अवरो उसके साथ जाने लगती है इससे देकर यूंसांग फ्यूचर चेंज वोने वाला है लेकिन मैं सोल टीम को फ्यूचर में कैसे बूल सकती हुए कर परिशान हो जाती है फिर हम 2007 का सिंग को देखते हैं जहाँ पर यून सांग एक लड़के को आइडल का जैसे पोस करने के लिए सिखा रही होती है तभी वहाँ उसकी ग्रैनमा आती है औरो यून सांग से पूछती है क्या तुम फिर से सिंगर का गेम केल रही हो तभी यून सांग नहीं कहती है लेकिन यून सु हम तो जश्ट सिंगर केल रही है कहने लगता है इसे सुनकर यून सांग को गुसा आ जाती है तभी ग्रैनमा यून सांग से ए लड़का कौन है कहकर पूछती है लेकिन युंसंग क्या आप टैबलेट लेना बूल चुके हो कहे कर गर के अंदर जाती है युंसंग के जाने के बाद grandma युंसू से तुम्हारा नाम क्या है कहे कर पूछते हैं तबी युंसू उसका नाम को बता देता है तबी वहाँ युंसंग grandmother के पास आती है तब ही ग्राणमा युन्सू से तुम जब फिर से युन्सां को मिलोगे तब अच्चे से टाइम स्पेंड करोगे कहती है यही पर टॉप मैनेश्मेंट का फाइनल एपिसोड कतम होता है